सलाम, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे सही सलामत होंगे। दोस्तों आज मैं कुछ ज़रूरी खबर आपके बीच शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को खबर अच्छी मिलेगी। दोस्तों शुरुआत करते हैं पहली खबर से। पहली खबर दोस्तों यह है कि रमज़ान आने वाला है और रमज़ान बहुत ही अच्छा महीना है और सभी मेरे मुस्लिम भाइयों के लिए। तो दोस्तों इसमें एक सऊदी मिनिस्ट्री की तरफ से एक सख्त निर्देश जारी किया गया है। जितने भी हमारे सऊदी अरब में जो इमाम, जो मस्जिद के इमाम लोग हैं, उन लोगों के लिए एक सर्कुलर जारी किया गया है, निर्देश जारी किया गया है कि वो लोग जो डोनेशन होता है वो लोग ना मांगें। रमज़ान के वक्त जो रोज़ा होता है उस वक्त जो रोज़ेदार होते हैं उन लोगों के लिए खाना खिलाने के लिए जो इफ्तार होता है उस वक्त के लिए जो पैसे होते हैं, जो डोनेशन होता है, तो उसके लिए सऊदी हुकूमत ने सख्त मना किया है कि आप लोगों को जितने भी इमाम हैं मस्जिद के वो लोग ऐसा नहीं करेंगे और कुछ डोनेशन नहीं लेंगे लोग। और इसी के चलते एक जो हमारे इमाम हैं जो रियाद में, रियाद में उनको पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है और ये अच्छी बात नहीं है, अरेस्ट किया है, लेकिन अब नियम जो निज़ाम है वो निज़ाम है, तो सबको फॉलो करना पड़ेगा। अगर कोई भी इस निज़ाम को तोड़ता है, कोई भी इस नियम के विरुद्ध जाता है, तो उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी और आपको सख्त से सख्त सज़ा मिल सकती है। तो दोस्तों आप लोग ऐसा बिल्कुल ना करें। अगर कोई इमाम है या कोई मस्जिद के इमाम लोग हैं जो पैसे के लिए डिमांड करते हैं या चंदा के लिए डिमांड करते हैं, तो आप लोग प्लीज़ थोड़ा सा अवॉइड करिए, इन, इन सब चीज़ों से दूर रहिए। तो दोस्तों आपको मैं दूसरी खबर बताऊं। दूसरी खबर दोस्तों ये है कि पाकिस्तान से जो जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वहाँ से fly dubai की फ़्लाइट आ रही थी दुबई के लिए, और तो रास्ते में ही कुछ तकनीकी खराबी आ गई है, जिससे फ़्लाइट को दोबारा डाइवर्ट करके दोबारा जिन्ना एयरपोर्ट पे, पाकिस्तान के जिन्ना एयरपोर्ट पे वहाँ उसको लैंड करा दिया गया है। और जब खराबी आई है जहाज़ में तो काफ़ी हलचल मच गया है। तो जो पायलट है उसके सूझबूझ के, उसके दिमाग की दाद देनी पड़ेगी, वो तुरंत जहाज़ को डाइवर्ट करके वापस जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे उसने लैंड किया। और जितने भी पैसेंजर थे, जितने भी यात्री थे, उन लोगों को दूसरे फ़्लाइट के द्वारा उनको दुबई पहुंचाया गया है और ये बहुत ही अच्छी बात है। तो आपको मैं तीसरी खबर बताऊं। तीसरी खबर दोस्तों ये है कुवैत से। कुवैत में अगर आप लोग भाई लोग रहते हैं, प्रवासी लोग रहते हैं, तो आप लोगों को विशेष प्रकार से यह ध्यान देना चाहिए कि आप लोग अगर इलीगल तरीके से आप लोग वहाँ रहते हैं कुवैत में, तो आप लोग बचिए इलीगल तरीके से। अगर आप लोग स्पॉन्सर से आप भागे हुए हैं तो आप लोग ऐसा गलती ना करें। अगर आपका आईडी आईडी आपका खलास हो चुका है, स्पॉन्सर से भाग चुके हैं, या कोई आप लोग केस किए हैं, तो या अवैध तरीके से आप रहते हैं, जैसे मानिए आपका छुट्टी लग गया, बहुत सारे बंदे हैं, इन लोगों का छुट्टी लग जाता है और वो सब वापस जाते नहीं हैं, सब इलीगल तरीके से वो सब बाहर काम करते हैं सब। तो दोस्तों ऐसा हो रहा है जिससे इन लोगों की जो तादादें हैं वो बढ़ रही हैं कुवैत में। वहाँ मसला खड़ा हो रहा है। तो जो कुवैत सरकार है, जो वहाँ की सिक्योरिटी विभाग है, उन्होंने एक गहन जांच अभियान शुरू किया है और उस जांच के दौरान सत्रह प्रवासी जो हैं उन लोगों को अरेस्ट किया गया है और जो अगली कार्रवाई है उनको अगली कार्रवाई के लिए भेज दिया गया है। तो अगर आप लोगों के साथ ऐसा कुछ मसला है, अगर आप लोग इलीगल तरीके से कुवैत में या अरब देशों में कहीं भी रहते हैं या किसी भी मुल्क में, किसी भी कंट्री में अगर आप लोग इलीगल तरीके से रहते हैं तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। तो आप ऐसे काम कामों से बचिए ताकि आप लोगों को अन्य और कोई समस्या ना हो, क्योंकि आप लोग जानते हैं अगर आप लोग ऐसे करते हुए पकड़े जाते हैं तो आप लोगों को डिपोर्ट कर दिया जाएगा और डिपोर्ट करने के बाद आप वापस सऊदीया में या कुवैत में, बहरीन में, कतर में या किसी भी मुल्क में आप वापस नहीं आ सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये छोटी सी खबर पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आप लोग खाड़ी देशों में रहते हैं और कोई भी समस्या हो, उसका समाधान चाहते हैं, उसका सवालों का जवाब चाहते हैं, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और मैं कोशिश करूंगा आपके हर एक सवाल का जवाब देने के लिए। दोस्तों अगर आप मेरा वीडियो को फेसबुक, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो उसको फॉलो ज़रूर कर लें। और दोस्तों अगर आ, अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि मेरा हर एक आने वाला नया वीडियो मिलेगा सबसे पहले आपको। मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्द एक नए खबर पे, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।